Good afternoon students. आज बेटा हम लोग पढ़ेंगे यूनिट टू का lecture one, that is mission statement. ठीक है, अभी तक हम लोगों का यूनिट वन कंप्लीट हो गया BUSINESS POLICY का। अब हम लोग आज से पढ़ने जा रहे हैं यूनिट टू का lecture one, that is what is a mission statement. ठीक है, यूनिट टू में हम लोग पढ़ेंगे मिशन क्या होता है, विजन क्या होता है, इसके बारे में। What is mission statement, mission होता क्या है एक्चुअली। देखो मिशन हम लोग जनरली टर्म्स में क्या सोचते हैं, मिशन का मतलब होगा गोल, यही दिमाग में आता है कि मिशन का मतलब हुआ जिसके लिए कोई फर्म काम कर रहा है, बट एक्चुअली में उसको ये नहीं समझा जाता है। STRATEGIC MANAGEMENT में मिशन को क्लियरली क्या डिफाइन करा गया है वो हमें आज पढ़ना है। A mission, sta-, a mission statement defines that the lines of business a company is in and why it exists or what purpose it serves. ठीक है, मिशन स्टेटमेंट क्या बताता है, एक लाइन बताता है बिजनेस कंपनी की कि वो क्यों एग्जिस्ट कर रहा है। ठीक है, क्या पर्पस उसे पूरा करना है, क्या पर्पस उसे फुलफिल करना है। मतलब currently within the given resources जितनी भी चीजें उसके पास है उसको ध्यान में रखते हुए वो क्यों एग्जिस्ट कर रहा है या वो क्या पर्पस कंप्लीट करेगा, ठीक है, उसको हम लोग मिशन बोलते हैं। Every company should have a precise statement of purpose that gets people excited about what the company does and motivates them to become part of the organization. ठीक है, हर कंपनी जो है एक प्रिसाइज स्टेटमेंट देती है, यानी कि ये बताती है कि भाई वो क्यों काम करना चाहती है, जिसकी वजह से लोगों को क्या होता है, वो एक तरीके से लोग उसे फॉलो करते हैं। जैसे कि आप लोग देखते हो अमेज़न है, ठीक है, कभी अमेज़न को देखना ए से लेके जेड तक ऐसे एरो बना रहता है, तो उसका मतलब ये होता है कि ए से लेके जेड तक आप जो भी प्रोडक्ट ढूंढोगे आपको सबको सा-, सारे के सारे आपको अमेज़न पे अवेलेबल होंगे। ऐसे हर पर्टिकुलर आप देखोगे कुछ टैग लाइन जिसको हम कहते हैं, टैग लाइन के थ्रू या किसी भी चीज के थ्रू हर जितना भी मतलब कंपनी होती है वो लोगों को एक्साइटेड करती है, मतलब कि लोगों को एक तरीके से मोटिवेट करती है अबाउट द कंपनी। ठीक है, कंपनी के प्रति मतलब उनको मोटिवेशन मिलता है जिससे कि वो ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट बनने के लिए खुश रहे और खुद से वो आगे उसमें इंटरेस्ट दिखाएं। A mission statement also defines the company's corporate strategy and is generally a couple of sentences in length. यानी जो मिशन होती है, अ, वो एक तरीके से दो लाइनों में ये बताता है कि कॉर्पोरेट स्ट्रैटेजी यानी उस पर्टिकुलर कंपनी की स्ट्रैटेजी क्या है, कि वो आगे आने वाले समय में करंटली रिसोर्सेज के साथ क्या काम करना चाहती है। नेक्स्ट इसी में आपका है, देखो ये डायग्राम, देखो विजन क्या होता है। विजन का मतलब होता है आने वाले टाइम पे, ठीक है, फोरकास्ट करना। तो विजन ये बताता है to create local opportunity, growth and impact in every community and country around the world. यानी जब मिशन पूरा हो जाएगा तो मिशन के बाद विजन क्या कहलाता है कि आने वाले समय में हम overall economy of the world में कैसे कब्जा करेंगे, कैसे अपनी रेपुटेशन बढ़ाएँगे, कैसे उसे मेंटेन्ड रखेंगे। मिशन देखो क्या कहलाता है, to empower every person and every organisation on the planet to achieve more. Mission basically बताता है कि करेंटली जो रिसोर्सेज है उसमें से हर पर्सन या हर ऑर्गेनाइजेशन कितना ज्यादा अचीव कर सकता है।
वैल्यूज में जैसे इनोवेशन हो गया, ठीक है, नई चीजों को क्रिएट करना, diversity and inclusion, different different जो चीजें ऑफर करी जाती हैं, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, ठीक है, सोसाइटी के लिए क्या क्या चीजें, philanthropy, philanthropy, environment, trustworthy computing, यानी कि देखो ये बोला जा रहा है कि रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करा जा रहा है कि नहीं, ठीक है, सारी चीजों को ध्यान में रख के ऑनेस्टली काम किया जा रहा है कि नहीं, एनवायरमेंट के बारे में सोचा जा रहा है कि नहीं, ट्रस्टवर्दी है कि नहीं, ये सारे के सारे देखो ये लिखा है। एग्जाम्पल है माइक्रोसॉफ्ट के मिशन, विजन एंड वैल्यूज का, ठीक है। तो माइक्रोसॉफ्ट में अपने मिशन, विजन, मिशन और वैल्यूज को ऐसे डिफाइन किया है। अब देखो और example, Let's look at Microsoft Corporation mission statement. Microsoft Corporation is an American MNC that develops, manufactures, licenses and sell technology products including computer software, electronics and personal computer. सबको पता है माइक्रोसॉफ्ट क्या है। It is also one of the largest corporation in the world alongside companies such as Apple and Amazon.com. ठीक है, अब देखो माइक्रोसॉफ्ट ने अपने मिशन को बताया है किस तरीके से, to empower every person and every organization on the planet to achieve more. यानी कि उसने अपना मिशन ये बनाया कि जो गिवन रिसोर्सेज है उसमें से हम आने वाले समय में, ठीक है, फोकस नहीं कर रहा, वो ये बता रहा है कि हमारा मिशन है कि हर पर्सन और हर ऑर्गेनाइजेशन जो प्लैनेट में है वो ज्यादा से ज्यादा अचीव कर पाए, ये उसका मिशन है। The statement above is a good example of mission statement because it provides a broad enough scale of the scope, explain what the company can do and, and it is also inspirational. यानी मिशन यानी कि कंपनी क्या कर सकती है गिवन रिसोर्सेज में और दूसरों को क्या इंस्पायर करी, दूसरों को क्या मोटिवेट कर रही है, लोगों को कितना एम्पावर कर रही है, ये सारी चीजें इसमें आती हैं। It is kind of a statement that people can get excited about and can rally behind. It also defines Microsoft's strategy, which is reaching out to the whole world and making an influence on all individual and organization. ये मिशन जो है वो दूसरों पे पॉजिटिव छाप भी छोड़ रहा है। फिर आते हैं नीचे, why is a mission statement important? ठीक है, डायग्राम में जो बताया गया कॉम्बिनेशन ऑफ मिशन, विजन और वैल्यूज का, ठीक है, माइक्रोसॉफ्ट बिजनेस के बारे में बता रहा है। इंपॉर्टेंट क्यों है? Because ये एम्प्लॉयज को मोटिवेट करता है। अगर एम्प्लॉयज को पता ही नहीं होगा कि उनका टारगेट क्या, उनका मिशन क्या है एक्चुअली, तो वो क्यों काम करेंगे। कस्टमर को इंस्पायर करता है, ठीक है, स्ट्रैटेजिक प्लानिंग में हेल्प करता है, setting values, understanding why a business exist, यानी वैल्यूज को सेट करना जो मैंने बताया था कि उनकी अलग-अलग रिस्पॉन्सिबिलिटी है टुवर्ड्स द सोसाइटी और बिजनेस क्यों एग्जिस्ट कर रहा है, इसके बारे में मिशन से पता चलता है। As indicated earlier, our vision indicates an organization future course, ठीक है, विजन जो है वो फ्यूचर कोर्स को बताता है।
An organization mission is reviewed as an overall goal of the organization. Overall जो गोल है ऑर्गेनाइजेशन का, ठीक है, करंट स्टेटस को ध्यान में रखते हुए जो ऑर्गेनाइजेशन का गोल है वो मिशन कहलाता है। It provide a sense of direction to all the employees, एक सेंस ऑफ डायरेक्शन बताता है सारे एम्प्लॉयज को। It is formulated in the form of a statement, ठीक है, एक स्टेटमेंट के फॉर्म में फॉर्मुलेटेड होता है। It is therefore often called a strategic management mission statement, ठीक है, इस वजह से इसको STRATEGIC MANAGEMENT के मिशन स्टेटमेंट कहा जाता है, क्योंकि एक स्टेटमेंट है, एक लाइन हर पर्टिकुलर फर्म बता देता है कि भाई करेंटली इतने रिसोर्सेज के हिसाब से हम क्या अचीव करना चाहते हैं, वो मिशन कहलाता है। A mission acts as a guide to decision making for all levels of management. Mission जो है एक गाइड के तौर पे काम करता है सारे लेवल ऑफ मैनेजमेंट के लिए। As a broad goal of organization, a mission justify an organization existence. ठीक है, एक अगर ब्रॉड गोल के हिसाब से देखें तो मिशन क्या बताता है कि ऑर्गेनाइजेशन क्यों एग्जिस्ट कर रहा है, क्यों है ऑर्गेनाइजेशन प्रेजेंटली इस टाइम पे। It is a statement of an organization reason to exist. ठीक है, ये स्टेटमेंट है जो कि ऑर्गेनाइजेशन के रीजन को बताता है कि वो क्यों एग्जिस्ट करें। It states what the company is providing to society. ये बताता है कि कंपनी सोसाइटी को क्या प्रोवाइड कर रही है। It express who we are, what we do and why we are here. जैसे कि होता नहीं, आप लोग देखते हो बहुत सी कंपनीज होती टैगलाइन देती है अपनी कि भाई हम क्या हैं, क्यों हैं और किस लिए यहाँ पे एग्जिस्ट कर रहे हैं। ठीक है, for example a company में provide legal service, housing cleaning service और सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट, ठीक है, और it may provide product such as cosmetic, toiletry, मतलब जो जो चीजें हैं उसके बारे में बताना। A strategic management mission statement reveals who the company is and what it does. It clarifies the nature of the firm's existing products, market and function which is presently provided. यानी प्रेजेंटली हम क्या प्रोवाइड कर रहे हैं उसके बारे में समराइज फॉर्म में बताना। फिर it states what the company is providing to society. It express who we are, what we do and why we are here. ठीक है, जैसे मैंने बताया कि कंपनी क्या है, ये बताती है कि हम सोसाइटी को क्या दे रहे हैं, हम क्यों एग्जिस्ट कर रहे हैं, हम क्या हैं, इन सब के बारे में मिशन में बताया जाता है। फिर देखो, a mission should define organization's line, lines of business, identify its products and services and specify the markets it serve at present and shortly. It should be achievable in writing and have a time frame for achievement. Since a mission is relatively permanent part of an organization identity, it should be broad based but customer focused. ये ध्यान रखना बेटा, मिशन जो है वो आपका परमानेंटली बेस्ड होता है। ये आप लोगों ने कभी देखा होगा हर पर्टिकुलर एक कंपनी की एक टैगलाइन होती है और वो हमेशा साथ में रहती है। ठीक है, जैसे कनेक्टिंग पीपल हो गया, ये सब हो गया, ये सब कुछ मिशन बताता है कि गिवन रिसोर्सेज में हम क्यों एग्जिस्ट कर रहे हैं। ठीक है, that is called as mission. फिर A mission should define the organization चाहिए। फिर उसके बाद देखो, the mission is not to make a profit, for profit can not differentiate one company from another, ठीक है। मिशन प्रॉफिट कमाना नहीं होता, ये बताना है कि हमें अपनी एग्जिस्टेंस बरकरार रखनी है, और जब वो एग्जिस्टेंस लंबे समय तक बरकरार रहती है और फ्यूचर के पॉइंट ऑफ व्यू से कंपनी अपने आप को कहाँ बहुत टाइम तक एक्सटेंड करना चाहती है, तब वो विजन कहलाता है, ठीक है। It is to give the organization its own special identity, business emphasis and path for development. यानी कि ये जो होता है, ये पर्टिकुलर मिशन होता है, ये क्या काम करता है, ऑर्गेनाइजेशन को खुद की स्पेशल आइडेंटिटी बनाने में हेल्प करता है, बिजनेस को हेल्प करता है और पाथ देता है कि कैसे डेवलपमेंट हो सके, ठीक है। उसके बाद it must set up firm apart from other similar situated firms, ठीक है। और बाकी जितने भी मतलब डिफरेंट फर्म्स होते हैं उनके बीच में सिचुएट करना, यानी कि अपने आप को एग्जिस्ट कराने का कारण देता है। अब देखो, Strategic management mission statement and business definition. Before a strategic management mission statement is prepared, managers must clearly define what business the company is presently in. ये वो पर्टिकुलर मतलब लाइन है जिसमें कि मैनेजर ये क्लियरली बताते हैं कि बिजनेस कंपनी का क्या है और वो क्यों प्रेजेंटली अभी एग्जिस्ट कर रहे हैं। This is essential because the mission statement must convey who we are, what we do and where are we now. ठीक है, क्यों? क्योंकि मिशन स्टेटमेंट बताता है कि हम क्या है, हम क्यों हैं, ठीक है, उसके बाद हम कौन हैं और हम कहाँ पे हैं अभी इस समय। तो ये सारी चीजें हमें मिशन से पता चलती हैं। अब देखो इसमें कुछ नाम लिखे हुए हैं बेटा, कुछ कंपनी के ओनर्स के, कुछ राइटर्स के। अब देखो उन्होंने Thompson and Strickland have very articulately presented the complexity of complexity of defining a business, ठीक है, of defining a business based on their interpretation. उनके इंटरप्रिटेशन के आधार पे देखो क्या क्या इंफॉर्मेशन मिली। Is Coca Cola in the soft drink business, is Coca Cola in the beverage business, ठीक है। ये पता चला कैसे, जब एग्जैक्टली मिशन के बारे में पता चला। Taking a soft drink perspective means that management, uh, strat-, strategy attention needs to be concentrated on outcompeting Pe-, Pepsi, 7-Up, RC Cola, Pran Cola, Mojo, etc. In contrast, taking a beverage standpoint means which management also thinks to, uh, think tactically about placing Coca-Cola products to compete against fruit juices, iced tea, bottled water, milk. मतलब कि जब मिशन बनाया तो ये भी सोचा कि भाई बाकी जितनी भी मतलब कंपनीज हैं उनके भी प्रोडक्ट्स हैं, और अगर बेवरेज में देखें तो आइस टी भी है, फ्रूट जूसेस भी है, बॉटल वाटर भी है, मिल्क है, कॉफी है, इन सबसे भी कॉम्पिटिशन करना पड़ेगा। मतलब ब्रांड टू ब्रांड भी करना पड़ेगा, प्रोडक्ट टू प्रोडक्ट भी करना पड़ेगा। Some companies have provided a broad, a broad definition of mission, while some other companies prefer a narrow definition. The wide-ranging definition creates a mission statement too constant, concrete to be well understood.
Taking this example, Bengal Furnishing Company is in furniture business. The company is in, in fact involved in the wooden furniture business. If it, if it claims in its mission statement that it is the furniture business, it implies that the company is also engaged in wrought iron furniture. यानी ये बोला जा रहा है कि वो जो पर्टिकुलर फर्निशिंग कंपनी वो इन्होंने ये मिशन दिया है कि वो फर्नीचर बिजनेस में, मगर साथ में ये आयरन बिजनेस मतलब आयरन से बने हुए फर्नीचर का भी काम करती है, स्टील फर्नीचर, प्लास्टिक फर्नीचर सबसे रिलेटेड काम करती है। If a company states that it is in the soft drink business, no in the beverage business, it implies that it follow a narrow definition of business. अगर कंपनी जैसे कोका कोला वही सिर्फ ये बोले कि हम सिर्फ सॉफ्ट ड्रिंक में बेवरेज के बारे में ना बताए तो उसे हम लोग नैरो बोलेंगे, ब्रॉड डेफिनेशन नहीं है, नैरो है, ठीक है। In general, three dimension can be used to define a business for a company. जो बिजनेस डेफिनेशन का है, थ्री में बेसिकली, uh, कुछ डायमेंशन है, जैसे कि who is being satisfied, what is being satisfied, how customers are need being satisfied. कौन सेटिस्फाइड होगा हमारे प्रोजेक्ट से, क्या चीज सेटिस्फाइड होगी उनकी, ठीक है। उसके बाद how customers are need being satisfied, किस तरीके से कस्टमर की नीड जो है वो सेटिस्फाई हो रही है। ये तीनों डायमेंशन पॉइंट्स को पढ़ा जाता है और फिर पता चलता है कि किस कंपनी को किस कस्टमर ग्रुप, ग्रुप को फोकस करना है, किस कस्टमर ग्रुप की नीड को फुलफिल करना है, ठीक है। The needs of the customer that the company wants to satisfy, ये पता चलता है after reading three these, these three dimensions. And the skills or competencies that a company has to use for satisfying the needs of targeted customer groups, ठीक है। किस targeted customer group को fulfill करना है ये भी इससे पता चलता है। अब देखो आइडियल कंटेंट क्या क्या है मिशन स्टेटमेंट के। No hard and fast rule exists for the formulation of strategic management mission statement. An analysis of various strategic management mission statement of different business firms indicates that a mission statement needs to include some common issues. कुछ कॉमन इश्यूज को ध्यान में रखते बनाया जाता है, कोई particular hard and fast rule नहीं है। जैसे कि पहला customer need, what is being satisfied, ठीक है, customer groups that is being satisfied, customer की नीड क्या है, कस्टमर ग्रुप कौन कौन से होंगे, कौन कौन से लोग होंगे, फर्म एक्टिविटीज जैसे कि फर्म की एक्टिविटी क्या होगी, related to technology, related to competitive, competitiveness, competencies, how the firm goes about creating value to customer and satisfying, satisfying their needs, ठीक है, कैसे फर्म अपने कस्टमर्स की वैल्यू को ध्यान में रखते हुए उनकी नीड्स को सेटिस्फाई करेगा। Basic components of a typical corporate strategic management mission statement, ठीक है, मैनेजमेंट का जो मिशन स्टेटमेंट होता है उसकी ये तीन बेसिक है कि कस्टमर की नीड बताना, कौन सा कस्टमर टारगेटेड है जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट ने करा था, और क्या एक्टिविटीज वो करना चाह रहे हैं, ठीक है। फिर उसके बाद बेसिक कंपोनेंट्स देखो क्या क्या है। टारगेट कस्टमर एंड मार्केट्स, कौन कौन सा टारगेट कस्टमर और मार्केट है, ठीक है, मतलब कि जैसे कस्टमर में डॉक्टर है, नर्स है, स्टूडेंट, इंजीनियर है, टारगेट कस्टमर। प्रोडक्ट और सर्विस क्या है, परफ्यूम, परफ्यूम देना है, जैसे कंप्यूटर है ना, क्या प्रोडक्ट क्या सर्विस है वो। Geographical domain north east west south, ठीक है, ये सब देखना, नेशनल लेवल पे, वर्ल्ड वाइड पे।
टेक्नोलॉजी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी है या मैन मेड टेक्नोलॉजी, सारी चीजों पे ध्यान रखना। कंसर्न फॉर सर्वाइवल, आगे कैसे कंपनी जो है एग्जिस्ट करेगी, क्या प्रॉफिट प्रोवाइड करेगी, क्या ग्रोथ होगा। फिलोसफी, ठीक है, फिलोसफी यानी मतलब कि क्या सोचा जा रहा है कि वो अपने नॉलेज, अपने एक्सपीरियंस को किस तरीके से लोगों को शेयरफुली बताते रहेंगे, कैसे मतलब शेयर करेंगे। कंपनी सेल्फ कॉन्सेप्ट, कंपनी का सेल्फ कॉन्सेप्ट क्या है। Concern for the public image, public की इमेज के बारे में मतलब पब्लिक के सामने इमेज बनाने के लिए उनका क्या कंसर्न है। फिर वैसे ही mission of the functional department जो होता है, there can be distinct strategic management mission statement for the sections like finance, marketing. Her particular department का अपना अपना मिशन होता है, जैसे कि फाइनेंस का हो गया, मार्केटिंग का हो गया, ह्यूमन रिसोर्स का हो गया, रिसर्च एंड डेवलपमेंट का हो गया। For example the mission of HRD can be, human resource development का क्या मिशन हो सकता है, can be to contribute to organisational success by developing effective leaders, ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन सक्सेस में कंट्रीब्यूट करना बाय डेवलपिंग अच्छे लीडर्स को डेवलप करना, हाई परफॉर्मेंस टीम्स को डेवलप करना, उनकी पोटेंशियल को बढ़ा के हम ऑर्गेनाइजेशन के सक्सेस को बढ़ा सकते हैं। ये एचआरडी का मिशन है, मतलब उनको क्या, उनका टारगेट क्या है, उसको हम मिशन बोलेंगे। The marketing department mission में भी प्रोवाइडिंग एक्सीलेंट कस्टमर सर्विस, ठीक है, और मार्केटिंग का क्या होगा कि भाई उन्हें अच्छी कस्टमर सर्विस प्रोवाइड करनी है all the time around the year to exceed customers expectation. Customer के एक्सपेक्टेशन को बढ़ाने के लिए वो उनको अच्छी कस्टमर सर्विस प्रोवाइड करनी है, मार्केटिंग डिपार्टमेंट का होगा। ये एक एग्जाम्पल है। फिर है आपका मिशन में changing a mission statement. A strategic management mission statement of a company is not supposed to stay unaltered forever. मतलब ये ध्यान रखना, ये नहीं कि मिशन आज एक बार जो बता दिया गया वो ही चलता रहा, मिशन को बदलना पड़ता है because world जो है वो कंटिन्यूअसली चेंज होता रहता है। सबको पता है सिचुएशन फ्लेक्सिबल होती है, ठीक है, इलास्टिक होती है, बार डायनेमिक होती है, चेंज होती रहती है। In this world of continuous change in the environment it is common to review and redefine companies missions periodically. आप लोग देखते होंगे पहले किसी कंपनी की टैगलाइन कुछ और थी और अब कुछ और है, ठीक है, जैसे कि बहुत पहले बीएसएनएल की थी हर कदम आपके साथ, अ, नहीं सॉरी इलाहाबाद बैंक की थी हर कदम आपके साथ, और अब चेंज हो गई। तो एज पर द रिक्वायरमेंट जो है इलाहाबाद बैंक ही मर्ज हो गया, तो एज पर द रिक्वायरमेंट चीजें बहुत सी चेंज होती रहती हैं, ठीक है। From time to time the original mission framed long ago does not work because it may develop intolerable to the stakeholders, ठीक है। टाइम टू टाइम बदलना पड़ता है क्योंकि जरूरी नहीं कि जो ओरिजिनल मिशन है वो हमेशा फायदा दे, कभी-कभी स्टेक होल्डर्स के लिए इरिटेट हो रहा है। स्टेक होल्डर्स हर कोई हो सकता है, शेयर होल्डर, डिबेंचर होल्डर, ठीक है, सप्लायर, हर कोई। In that case the mission should be modified और ऑल और ऑल टुगेदर क्रिएटेड अ न्यू, ठीक है, मॉडिफाई होना चाहिए या नया बनना चाहिए because as per the need of the customer, as per the To maintain the image in front of stakeholders चीज़ों को चेंज करना पड़ता है। As the successful firm grows, its, its mission statement will broaden, reflecting its growing competencies and view of opportunities. ठीक है? ये बोला जा रहा है एज अ मतलब जैसे जैसे फर्म ग्रो करता है मिशन स्टेटमेंट जो है ब्रॉड होता जाएगा बिकॉज़ रिसोर्सेज ब्रॉड है, वो ज़्यादा लोगों को सर्व कर पाएँगे तो उनका मिशन भी ब्रॉड होगा। उनकी अपनी ग्रोइंग कॉम्पिटेंसीज क्या है क्या क्या उनके अंदर एबिलिटी ये बताते हुए नई अपॉर्चुनिटी वो क्या पाना चाहते हैं पॉसिबली इंक्लूडिंग सेवरल डायमेंशन वो अलग अलग कितने क्रिएटिव हैं, कितने एरियाज़ में क्या क्या कर सकते हैं, ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मिशन बनता है। However it should not be practical to change or modify the strategic management mission statement too frequently. बहुत जल्दी जल्दी नहीं चेंज हो सकता, ये एक रियलिटी है, बट फिर भी चेंज करना पड़ता है, ये भी एक सच्चाई है, तभी फर्म लॉन्ग टर्म में एग्जिस्ट कर पाएगा और आगे जो हम लोग कल पढ़ेंगे विजन के बारे में सोच पाएगा। ठीक है, thank you so much class.